नमस्कार तो मेरे पास बहुत फोन आते हैं कि सब इतने नंबर है यह कट आफ गई है अगली बार हमारा क्या होगा रही थे तो मैं हमेशा कहता हूं सब इतने नों नीचे गए थे उटने लोग उपर गए थे यू के अलवेश एवन एस्टीमेट चलो तो रहें कहीं लोग पोल करते हैं और वही शैंकली जो हमारे क्लाइट नहीं है फिर नों को भई कहना पड़ता है कि देख शी यू हवाग को बीकप आवर क्लाइंट लेकिन सब लोग शाद नहीं बनना चाहते पीपल केनोट अफोल् सत्य-सत्य लाग का प्राइवेट कॉलेज लेने वाले हैं लेकिन 30-40-50 जार नहीं खौशनी फीज वो नहीं देना चाहते पता नहीं उनके दिमाल में क्या चलता है और खासकर जिनको स्रकारी सीट मिलने वाली है वो एक बेटर और बेस्ट स्रकारी कॉलेज के लिए 25 जार लेकिन ठीक है आपकी सोच है फिर भी यह मैं आपको समझाता हूं सब सुनने वालों को मेरे चैनल के कैसे आप exact prediction कर सकते हैं तो आप खुद समझ लेजिए और अगली बारी सब खुद कर सकते हैं आपको हमें कॉल करने ही है कॉमेंट में डालने की जरूत नहीं है चैनल कोई हरियाना का जो राउंड वलगाट अलोटमेंट था वो यह है और एक्जेट वही है जो सरकार ने निकाला है तो हम यह भी देख सकते हैं कि कितरे कितरे कॉलम थे और मैं कोई भी डेटा ऐसा नहीं पब्लिश कर रहा है जोगी confidential है क्योंकि यह सब तो वेपसैटों पे छपा ह हो गता धा यह यह निकला और यह दक्ला एंप अब यह दिखकर आम एक ह्टाजम है आप भरियाना के बच्चे हैं आप आप हर्याना के सेंट अब Home 8 dim cycle कर देख ए में एक अजीब सा सरकारी रूल लास्ट इयर आ गया कि 40 लैक रुपीज प्लस और 7 येर का बॉंड है अगर आप गवर्बन कॉलिज से पढ़ाई कर दें करेक्ट वही मत्यव प्रदेश में एक आपको पता है कि गोल्डन थीं है जिसको हम मिधावी छात्र योजना और जनकरल्यान योजना कहते हैं कि 6 लाग तर अगर आप इंकम है फैमिली की तो आपके पूरी प्राइवेट कॉलेज की फीज सरकार पे करती है सिमिलर्ली मत्यव प्रदेश में राउंड वन भी फ्री एक्जिट नहीं है अगर आपको सीट मिल गई और आपने नहीं ली चाहे प्राइवेट में चाहे सरकारी में तो फिर आप काउंसलिंग से डिबार हो जाती है वही हर्यान है कुछ भी नहीं है ठीक है इसका फरक क्या उसने नहीं अपलाई करा किसी भी कॉलिज में चोंकि उसको मालून था कि शायद में मद्यव प्रदेश से डिवार नहीं होना चाहती है और इन लिस्टों से शायद हमने ये भी पता चलता है कि देखिए पूरे मद्यव प्रदेश से बच्चों की फर्स चॉइस महात्माग और शायद भुपाल में रहते होंगे और सिमिलरली हर्याने में अगर आप देखेंगे तो आप देखोगे कि बस पीजी आई और एसाई पीजी आई रो तक फेमस फॉर क्वालिटी इंटर्नल पीजी कोटा वेरस एसाई मेडिकल का ये फैदा है कि आप बांड से बच जाते जाई कल्बना चावला शुरू होता है शायर इस बच्चे वो नहीं पता था कि बहुत अगरोग बना चावला से अगरोग भी देखेंगे उन पर भनना शुरू कर दिया कल्बना चावला से ऐसा नहीं होता था दो सार पहले ता जुपता ये बांड में आया था राइट तो तो मैं हमेशा असले क्लाइन से बच्चों से कहता हूँ कि एक जब आप इतना बड़ा आपको चीज मिलने वाली है तो एक प्रफेशनल काउंसलर हायर करने में पंजूसी मत कीजिए हम चाहे कोई और भी कीजिए अच्छा काउंसलर हायर कीजिए जो खुद दिमाग वाला ह खेर इस पे अभी नहीं खीचूँगा तो फिर तो उसकी बात पर आते हैं कि आप कैसे जज़ करते हैं अब मद्यव प्रदेश चे पहले आता है देखिए आपको मैंने अभी समझाया कि मद्यव प्रदेश में लोग मुझसे पूछ रहे जो प्रैवेट वाले हैं जैसे मैं यह देखा कि इसी रैंग के बच्चे को और इंडिया में क्या मिला है जी आप देख सकते हैं तो यह आप देखोगे कि फिर 244 रैंग पर एक्टुली बच्चा है और इसको बहुत अच्छा मिलिया है जो कि इसको शैद एम्स दिल्ली मिलिया है EWS मोटा है और वहां पर भी तो आगर कोई बच्चा अब इस बच्चे तो खुशी से वालियर लिया है उनले नहीं पड़ेगा है ना इसने खुशी से भुपाल लिया है वन्ने इसको इंडौर मिली जाता लेकिन जब इंडौर खतब हो जाता है जब खुशी से मिलना बंद हो गया लटसे लास सीट लगाएंगे आप इंडौर EWS का उधर से आफ लगाएंगे किसका आप फिल्टर लगाएंगे कि आखरी सीट को कब खत्म होगी और आप जज़ कर सकते हो कि आपको तो शैद इंडौर अगली बार मिल जाएगा क्योंकि वो जो 244 रैंट वाला बच्चा था वो तो एमस दिल नीचे जाने की जो भी ये लास सीट खतम होगी है ना उसके बाद अलाउट्मेंट शैद सौ बच्चे भी नीचे नहीं जाती क्योंकि जैसा मैंने कहा ठीक है लोग अप्रेट के लिए मांग सबते हैं सब लोग सीट ले लेते हैं और यहां पर कट आफ नीचे नहीं जाती लिए वेरी सिंबल रीजन मिधाविचातर के चक्कर में अब यहांने में तो आपको पूरी फीस पे करनी है प्लस हर्याणा में फ्री एक्सित भी था तो हर लोगों ने मस्ती में जिसे में कोगवा भर दिया और इसकी वजह से SGT जैसा कोले जोंकि बहुत महँगा है उसकी कट आफ भी बहुत उपर गई है राउंड बन में और इसकी वजह ही है यह जोंकि फ्री एक्सित है तो SGT से आप उम्मीद कर सकते हो कि बहुत भेंकर गे सकता है राउंड टू में अलब राउंड बन में तो कट आफ चार सो कु सब्सक्राइब करते हैं तो यह सब सब्सक्राइब करते हैं तीनों आपके पास हैं आप इस तरह जज्ज्मिन कर सकते हैं कि कौन से बच्चे जाएंगे क्योंकि यह स्थीधिसी बात है स्पैशली सरकारी बच्चों के लिए आपका दो यह ओप्शन होती है ना मिशा या तो आप जाओगे इस लिस्ट में जो कि All India की लिस्ट है इसके अंदर ऑल इंडिया कोटा भी है एमस भी है भी है भी है या आ आपको अपने स्टेट में तो तभी उपर मिलेगा जब यह बच्चा चला जाएगा इस अपर के बच्चे हैं जिन और इटे कोटा मिला है चाहिए अपने स्टेट में चले जाएंगे बिलकुल चले जाएंगे जैसे इंदर के बच्चों की पसंद रहेगी महात्मा गांदी इंदर तो अगर तो स्टेट कोटा से नहीं मिल रहा है और इंडिया कोटा में भी आप तो अपने स्टेट में पढ़ोगे ना जो मैं में वेन्डिया कोटा के लिस्ट है जिसमें इंडिया की टॉप सेबनी कोटेश्ट ना पंजाब नेक्सिमों दिली वर्दोजी रायस्थान फर्दोजी यूपी तो आदे भरनाजी बागी तो यह है बीहारतर तो जानेहिं नहीं नहीं है तो सौन तो बिल्कुल ने कोजिए ते वह सिर्फ कॉलिटी देखते हैं वो मसफी को आलटी मिंटестноर्घिय्यान कि इस्तिमाल करेंगे दूर दूर चले आती हैं ग्रटा का बच्चा में अपने कॉलेज मिल रहा है अपने स्टेट मे वो चौँ जाएगा साउथ में वो चो जाएगा मिदोर मनीपौल में वो चौँ जाएगा अंदवान में इन स्टेट्स के अलंठीक की सीट्स हम राइस्थान डेली अजडना के बच्चे ही ले दे होते हैं जिनको कोई और सकारी कॉलेज नहीं मिला तो इस तरह से इन तीन एक्सल को देखे आप जज्जमेंट करते हैं कि मैं कितना दूर हूँ मुझे अगली कॉलेज में सीट मिलने की उम्मीद है या नहीं है तो मैंना कोई चोटा हाँ डेमो दिया इस तरह एक-एक बच्चे वाप चेक कर सकते हैं और आपको खुद ही जज्जमेंट कर सकते हैं कि बहि कितना नीचे जाएगी इसमें कोर्स भी लिखा हूँ ना क्या कैटेज़री लोकेट हूँ है से कुछ लिखा हूँ तो आपको आपको देखेगा कि freedom fighter जो भी ऐसे categories है वो बीच में लिखी होती है जो एक्स है मतलब कि normal है उसके में कुछ special sub category नहीं है जैसे हम नीचे जाएंगे तो आपको और sub categories दिखाई देती है आपका दिन शुख हो